Hello friends, welcome to my YouTube channel unique channel में। जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे ये क्या है, हमारा छत्तीसगढ़ का मैप है। तो इसमें हमने सरगुजा डिवीज़न जो है कंप्लीट कर लिया है पूरा। उसके बाद हम जो है बिलासपुर ज़िले में, Bilaspur division में आ गए थे। तो Bilaspur division में हमने एक ज़िला भी देख लिया, वो कौन सा ज़िला है, गौरेला पेंड्रा मरवाही ज़िला जो है हमने कंप्लीट देख लिया है पिछले वीडियो में। तो अब आ जाते हैं हमारे नेक्स्ट जो है हमारा ज़िला, वो क्या है, मुंगेली ज़िला। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा मुंगेली ज़िला। तो हम पहले आ जाते हैं हमारे मुंगेली ज़िला के मैप में। तो फ्रेंड्स ये जो आप लोग देख रहे हैं वो क्या है, हमारा मुंगेली ज़िला का जो है मैप है। तो सबसे पहले हम क्या देखते थे, आप लोग को पता ही होगा, हम देखते थे कौन-कौन से राज्य और ज़िला है जिससे ये जो मुंगेली ज़िला है वो बॉर्डर बनाती है। तो हम ये देख लेते हैं, जो हमारा पश्चिम की ओर है वो कबीरधाम से बनाती है। उसके बाद जो ऊपर साइड है वो किससे बनाती है, हमारा मध्य प्रदेश से बनाती है। उसके बाद हमारा गौरेला पेंड्रा मरवाही ज़िले से जो है बनाती है। उसके बाद हमारा बिलासपुर ज़िला जो है वो पूर्व साइड से बनाती है। उसके बाद ये जो बेमेतरा है वो नीचे की ओर जो है बेमेतरा और ये बलौदा बाजार जो ज़िला है उससे हमारा जो सीमा बनाती है। ओके, तो ये हो गया हमारा। और इसमें हमने एक और जो चीज़ है वो देखते हैं, ये क्या है, एन एच, ठीक है, एन एच यानी कि नेशनल हाईवे। तो एन एच जो वन थर्टी है, जो N H one thirty A है वो कहाँ से आती है, वो आती है हमारी कबीर धाम ज़िले से आती है। फिर मुंगेली शहर से होते हुए कहाँ निकाल जाती है, हमारी बिलासपुर जो ज़िला है उसमें चली जाती है हमारी N H one thirty A, national highway one thirty A जो है वो मुंगेली होते हुए कहाँ निकल जाती है, बिलासपुर ज़िले में। तो ये हो जाता है हमारा कंप्लीट नेशनल हाईवे को हमने देख लिया। तो चलिए फ्रेंड्स हम देख लेते हैं एक बार वो प्रशासन में हम आ जाते हैं। तो हम देख लेते हैं प्रशासन में क्या-क्या चीज़ें हैं जो हमको देखनी है। तो प्रशासन में हम देखते थे तहसील देखते थे, ब्लॉक देखते थे, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर देखते थे। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर यानी कि जिला मुख्यालय, ठीक है। तो तहसील कितने हैं यहाँ, चार हैं, ब्लॉक कितने हैं यहाँ, तीन है। और जो डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हो क्या है, मुंगेली, जिला मुख्यालय क्या है हमारा, मुंगेली है। तो चलिए फ्रेंड्स हम देखते हैं मैप में कहाँ कहाँ पे जो है चार तहसील और कौन से हैं हमारे ब्लॉक्स तीन, उसको भी देख लेते हैं मैप में। तो ये जो देख रहे हैं वो क्या है, हमारा मुंगेली ज़िला का मैप है। तो इसमें कौन कौन सा जो है तहसील और ब्लॉक उसको देख लेते हैं। तो जैसे कि आप लोग ब्लैक ब्लैक से आप लोग देख सकते हैं, ब्लैक में जो लिखा होगा वो क्या है हमारा तहसील और ब्लॉक दोनों है, ठीक है। और जिसमें आप लोग टी और बी करके देख रहे होंगे क्या है वो तहसील और ब्लॉक दोनों है। और जिसमें सिर्फ टी करके लिखा होगा वो क्या है हमारा सिर्फ तहसील रहेगा फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं, लोरमी क्या है हमारा तहसील और ब्लॉक दोनों है, ठीक है। उसके बाद जो लालपुर थाना है वो क्या है हमारा सिर्फ तहसील है, ठीक है। और उसके बाद जो क्या है मुंगेली है वो क्या है हमारा तहसील और ब्लॉक दोनों है। और यही जो मुंगेली क्या है हमारा जिला मुख्यालय भी है, आप लोग ध्यान दीजिएगा। तो ये क्या है जिला मुख्यालय भी मुंगेली है हमारा।
उसके बाद आ जाते हैं पथरिया। ये पथरिया क्या है हमारा जिला मुख्यालय और ब्लॉक दोनों है। ये भी जो पथरिया है वो भी क्या है। तो कितने जो हो गए उसको देख लेते हैं एक बार, तहसील कितने हो गए और जो ब्लॉक है वो कितने हो गए एक बार देख लेते हैं। तो ये जो तहसील कितने हैं उसको सबसे पहले देखते हैं। तहसील को वन टू थ्री फोर, ये क्या हो गया, फोर तहसील हो गए। और जिसमें जिसमें बी लिखा है वो क्या है, ब्लॉक है हमारा। तो वन टू थ्री, ये क्या हो गया, ब्लॉक जो है थ्री हो गया। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं प्रशासन में मैंने पहले ब-, ही बता चुका है आप लोगों को कि जो तहसील है वो कितने हैं, चार हैं, और जो ब्लॉक है वो कितने हैं हमारे, तीन हैं। तो ये हो गया हमारा पूरा प्रशासन जो है हमने पूरा कंप्लीट कर लिया। तो चलिए हम देख लेते हैं एक बार हिस्ट्री में आ जाते हैं। तो हिस्ट्री में क्या क्या चीज़ें हैं उसको हम देख लेते हैं। हिस्ट्री में क्या है, हमारा पुरातात्विक एक स्थल है, वो क्या है, मदकू द्वीप द्वीप है, ठीक है। और गठन इस ज़िले का जो, जो ये ज़िला है मुंगेली ज़िला, वो कब बना, 2012 में जो है ये जो बना है हमारा मुंगेली ज़िला। और किससे अलग होकर बनी है, जो बिलासपुर ज़िला है ना, उससे अलग होकर क्या बनी है हमारी मुंगेली ज़िला है जो वो बनी है। तो इसकी मातृ जिला क्या हो जाती है, बिलासपुर हो जाती है, ठीक है। तो पुरातात्विक स्थल हमने क्या देखा, मदकू द्वीप देखा, उसको हम मैप में एक बार देख लेते हैं। तो ये जो आप लोग मैप, मैप देख रहे हैं मुंगेली जिला की, तो यहाँ पे आप लोग देखिए पथरिया के जो नीचे की ओर, ओर है, दक्षिण की ओर, तो वहाँ पे क्या है हमारा मदकू द्वीप यहाँ पे है, ये जो आप लोग देख रहे हैं ये वाला, तो ये क्या है हमारा मदकू द्वीप है। और ये जो आप लोग देख रहे हैं ये जो नदी है, एक नदी है शिवनाथ नदी है, तो इसी के तट पर क्या है मदकू द्वीप, आप लोग समझ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये हो जाता है हमारा हिस्ट्री का जो पोर्शन है वो हमने कंप्लीट कर लिया। अब आ जाते हैं हमारे भूगोल सेक्शन में। तो भूगोल को देखते हैं क्या-क्या चीज़ें हैं भूगोल में, क्या-क्या मिलती हैं हमको। तो आप लोग को पता ही होगा फ्रेंड्स कि हमने क्या-क्या देखता है, क्या-क्या देखते हैं चट्टान में, सॉरी भूगोल में। तो पहले सबसे पहले देखते हैं चट्टान देखते हैं, खनिज देखते हैं, भंडारण देखते हैं, पर्वत देखते हैं, नदी देखते हैं, ठीक है। तो हम चट्टान देखते हैं क्या मिलता है हमको। ये चट्टान जो है हमको कड़प्पा चट्टान मिलता है। उसके बाद मिलता है हमको खनिज जो कि लाइमस्टोन है या फिर चूना पत्थर आप लोग बोल सकते हैं। उसके बाद भंडारण देखते हैं क्या है हमारा, भखूरी डी है, उसके बाद खमारी डी है, उसके बाद सोनपुरी है, उसके बाद चौराहा बुंदेली है, उसके बाद है हमारा छाटन है, ठीक है। आप लोग को नहीं दिख रहा होगा आगे, तो ये क्या लिखा है, छाटन लिखा है, ठीक है। उसके बाद पर्वत देख लेते हैं कौन सी पर्वत यहाँ पे मिलती है हमको। जो मैकल पर्वत है वो यहाँ पे देखने को मिलती है हमको, ठीक है। तो हमने पर्वत भी देख लिया, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे नदी में। तो नदी यहाँ पे कौन सी मिलती है उसको भी देख लेते हैं। ये जो आप लोग देख रहे होंगे यहाँ एक महत्वपूर्ण नदी है, ठीक है, जिसके तट पर है लोरमी से है। और जो एक महत्वपूर्ण नदी है वो क्या है, हमारी मनियारी नदी है, ठीक है। और इसी के तट पर क्या है, जो लोरमी शहर है हमारा वही है यहाँ पे, मनियारी नदी के तट पर हमारा लोरमी शहर है, आप लोग यहाँ से देख सकते हैं।
ये नदी बिलासपुर और मुंगेली के सीमा पर बहती है, ठीक है। और ये जो मनियारी नदी है वो क्या है हमारा बिलासपुर और जो मुंगेली जिला है ना उसके सीमा पर ही बहती रह बहती है, ठीक है। एक बार मैप में उसको देख लेते हैं, जो बिलासपुर और मुंगेली के सीमा पर बहती है मनियारी नदी, उसको हम देख लेते हैं मैप में, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आप लोग देख सकते हैं ये क्या है हमारा मुंगेली ज़िले का मैप है। तो यहाँ पे मैं दिखा देता हूँ आप लोग को मनियारी नदी कहाँ से निकली है। तो ये जो है यहाँ पे है मनियारी नदी, ठीक है, यहाँ से निकली है मनियारी नदी। फिर आ जाती है हमारी लोरमी, ये रहा शहर, हमने देखा एक शहर जो है वो मनियारी नदी के तट पर है, ठीक है। तो ये लोरमी शहर है। उसके बाद आ जाती है हमारी यहाँ पे सीमा पर आ जाती है बिलासपुर और मुंगेली ज़िले के जो बॉर्डर है ना उसमें जाके बहती है। फिर ये जहाँ नीचे नीचे आ जाती है, यहाँ पे आ जाती है, यहाँ तक पथरिया तक का जो आ जाती है। उसके बाद ठीक है, ये हो गया हमारा नदी। और इसी में क्या है, एक शिवनाथ नदी को भी देख लेते हैं, यहीं पे है जो कि यहाँ पे है। ये जो यहाँ से है क्या है, जो बेमेतरा जिला है वहाँ चली जाती है जो शिवनाथ नदी, उसको हम देख लेते हैं, यहाँ से है यहाँ पे आ जाती है, ठीक है। और यहीं पे क्या है हमारा, इसी के तट पर एक मदकू द्वीप है जो हमने पहले देख चुके हैं। तो चलिए हम आ जाते हैं हमारे आगे। तो फ्रेंड्स चलिए आगे देखते हैं। तो जो इस नदी का उद्गम सिहावा सागर से है, ठीक है। और जो मनियारी नदी हमने देखा वो क्या है, जो उसका क्या है उद्गम कहाँ पे है, सिहावल सागर से हुआ है, ठीक है। और इस नदी की एक सहायक नदी है, और जो हमने मनियारी नदी देखी उसकी क्या है, एक सहायक नदी भी है, ठीक है। सहायक नदी कौन सी है उसको देख लेते हैं। उसकी एक सहायक नदी है मनियारी नदी की, वो क्या है, आगर नदी है, ठीक है। ये जो आगर नदी है वो मनियारी नदी की सहायक नदी है। और इस नदी का उद्गम कबीरधाम जिले में हुआ है। और जो ये आगर नदी आप लोग देख रहे हो क्या है, इसका जो उद्गम है कहाँ है, कबीरधाम जिले में है। आगर नदी के तट पर एक शहर है मुंगेली, ठीक है। और यही जो आगर नदी है उसी के तट पर क्या है, जो ये मुंगेली हम राज जिला देख रहे हैं वो क्या है, उसी के तट पर है। आगर नदी के तट पर ही क्या है, मुंगेली जिला जो है वो है। तो चलिए आगे देखते हैं। ये जो शिवनाथ नदी यहाँ पे है, इस नदी के ऊपर है मदकू द्वीप, ठीक है। हमने पहले मैप में देख चुके हैं कि शिवनाथ नदी के जो तट पर क्या है हमारा, उसी के तट पर क्या है, मदकू द्वीप है, उसी के ऊपर है। तो एक बार मैं दिखा देता हूँ आप लोग को जल्दी से। तो ये जो आप लोग मैप देख रहे हैं और ये जो आप लोग नदी देख रहे हैं, ये क्या है हमारा शिवनाथ नदी है और इसी के ऊपर क्या है हमारा मदकू द्वीप है, ठीक है। तो चलिए आगे आ जाते हैं हमारे। तो ये रहा, आप लोग देख सकते हैं यहाँ से।
तो परियोजना देख लेते हैं यहाँ पे कौन सी परियोजना है। तो मनियारी नदी में एक परियोजना है, नाम है खुड़िया परियोजना, ठीक है। तो और जो मनियारी नदी हमने देखा उसी के मतलब उसी के ऊपर एक परियोजना है, वो क्या है, खुड़िया परियोजना है। और ये कहाँ पे है, खुड़िया ग्राम में है, ठीक है। और जो मनियारी परियोजना है उसे हम राजीव गांधी परियोजना भी कह देते हैं, ठीक है। और ये जो मनियारी परियोजना जो है उसको हम राजीव गांधी परियोजना भी कहते हैं, ये आप लोग देख याद रखिएगा। उसके बाद हम देख लेते हैं वन्य जीव अभ्यारण्य, ठीक है। और ये वन्य जीव अभ्यारण्य का नाम क्या है, अचानक मार, ठीक है। ये क्या नाम, अचानक मार नाम है हमारा वन्यजीव अभ्यारण्य का। और इसका ये जो कब बना है, जो वन्यजीव अभ्यारण्य है वो 1975 में बना है, ठीक है। और ये जिसका क्षेत्रफल कितनी है, पाँच सौ बावन किलोमीटर स्क्वायर है। और ये 2005 में इसे बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया। और इसे कई यही अचानक मार्ग क्या है, इसे बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया 2005 में, आप लोग याद रखिएगा इसको। और भारत के ये क्या है, चौदहवा बायोस्फीयर रिजर्व है, ठीक है। और ये जो भारत का फोर्टीन्थ क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व बना हमारा, यही अचानक मार बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। और उसके बाद आगे देख लेते हैं। और 2012 में इसे मैन इन बायोस्फीयर में शामिल किया गया। और 2012 में इसे क्या किया गया, 2012 में इसे मैन इन बायोस्फीयर में क्या है, शामिल किया गया अचानक मार्ग को, ठीक है, अचानक मार्ग को। और इसे, इसे पूरा नाम क्या दिया गया, अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है। और इसी को क्या फिर जो मैन इन बायोस्फीयर में क्या किया, शामिल किया गया, तो इसका पूरा नाम क्या रखा गया, अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व के नाम से इसको रखा गया है, ठीक है। और ये आप लोग याद रखिएगा इसको अच्छे से। तो इसकी क्षेत्रफल कितनी है, जब इसको इसमें घोषित किया गया मैन इन बायोस्फीयर में, तो इसका पूरा क्या हो गया, अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व हो गया। तो इसका जो क्षेत्रफल है वो बढ़ गया। तो देख लेते हैं इसकी क्षेत्रफल कितना है, 3835 किलोमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये क्या हो जाता है हमारा क्षेत्रफल है, अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व की क्षेत्रफल 3835 किलोमीटर स्क्वायर हो गया, ठीक। और इसका जो 2610 किलोमीटर स्क्वायर आ जाता है हमारे छत्तीसगढ़ में, ठीक है। और ये जो अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व है उसकी जो टोटल जो है क्षेत्रफल कितनी है, three three thousand eight hundred thirty five है, ठीक है। और इसकी जो है 2610 किलोमीटर स्क्वायर हमारा जो है छत्तीसगढ़ में आ जाता है और बाकी का जो है वो मध्य प्रदेश में चली जाती है। तो ये हो जाता है हमारा वन्यजीव अभ्यारण्य, हमने देख लिया, परियोजना भी देख लिया, अभ्यारण्य भी देख लिया, और ये जो अमरकंटक बायोस्फीयर रिजर्व है उसको भी हमने अच्छे से डिटेल में देख लिया। तो आप लोग समझ गए होंगे। तो चलिए हम आगे देख लेते हैं क्या क्या है यहाँ पे।
तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जनजाति कौन सी मिलती है हमको, जनजाति एवं पर्यटन में कौन सी जनजाति है यहाँ पे निवास करती है, बैगा जनजाति। ओके फ्रेंड्स, तो ये क्या है, बैगा जनजाति यहाँ पे निवास करती है। अब पर्यटन में हम देख लेते हैं कौन सा जो है यहाँ पे पर्यटन है या टूरिज्म बोल सकते हैं या घूमने लायक एक जगह भी बोल सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पे है सेत गंगा में एक कुंड है, ठीक है। और ये जो सेत गंगा है वहाँ पे क्या है, एक कुंड है, वो कौन सा कुंड है, अमृत जल निकलता रहता है, ठीक है। और ये जो कुंड है वहाँ से क्या है, वो जो जल है अमृत, अमृत जल जो है वो निकलते रहता है। आप लोग ऐसा समझिएगा, सेत गंगा में कुंड है जहाँ से अमृत जल जो है निकलती रहती है। और यहाँ पे राम जानकी मंदिर भी है, ठीक है। और ये जो, जो सेत गंगा है वहाँ पे राम जानकी मंदिर भी है। इसके अलावा यहाँ है देवगढ़ ग्राम में गणेश्वर महादेव मंदिर है, ठीक है। और जो, जो देवगढ़ ग्राम है वहाँ पे क्या है, गणेश्वर महादेव मंदिर है, ठीक। और हथनी कला यहाँ पर है अष्टभुजी दुर्गा मंदिर। और ये जो हथनी कला देख रहे हैं आप लोग, ये क्या यहाँ पे क्या है, अष्टभुजी दुर्गा मंदिर है। और मदकू द्वीप क्या बोला जाता है, वो जो ईसाइयों का धर्म स्थल भी कहा जाता है। मदकू द्वीप ईसाइयों के लिए धर्म स्थल है, ठीक है। ये जो आप लोग देख रहे हो लिखा हुआ है, तो इसको मदकू द्वीप को ईसाइयों का धर्म स्थल भी कहा जाता है। तो चलिए जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है उसको मैं हमने मैप में देख लेते हैं। जो जैसे कि ये राम जानकी मंदिर है वो और अष्टभुजी दुर्गा मंदिर है, उसको हम मैप में एक बार देख लेते हैं कहाँ पे है एक्चुअली में, तो आप लोग समझ जाइएगा अच्छे से। तो चलिए मैप में आ जाते हैं फ्रेंड्स। तो ये क्या है, हमारा मुंगेली ज़िला का मैप है। तो हमने जैसे कि मदकू द्वीप को देख ही चुका है, उसके बाद अब अष्टभुजी दुर्गा मंदिर को देख लेते हैं कहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे जो ये आप लोग देख रहे हैं ये क्या है, हमारा मनियारी नदी के बगल में जो है यहाँ पे हथनी कला है। तो यहाँ पे हमारा जो है अष्टभुजी दुर्गा मंदिर यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। और ये जो देवगढ़ है वो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पे है हमारा देवगढ़। और ये जो यही क्या है हमारा आगर नदी है, ये आप लोग देख सकते हैं आगर नदी यहाँ पे है, ठीक है। ये हो जाता है। और उसके बाद है, और उसके बाद हम देख लेते हैं ये खुड़िया जो हमने परियोजना देखी थी ना, उसे मनियारी परियोजना भी कहते हैं और उसी को राजीव गांधी परियोजना भी कहते हैं। तो ये खुड़िया परियोजना यहाँ पे है, मनियारी नदी ये जो आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे, यहाँ से उद्गम हुआ है। तो यहाँ पे क्या है हमारा परियोजना है खुड़िया परियोजना। और ये जो हम मैं देवगढ़ बताया उसमें क्या है हमारा गणेश्वर महादेव मंदिर यहीं पे है, ठीक है। और ये जो सेत गंगा यहाँ पे आप लोग देख लीजिएगा, मुंगेली के नज़दीक ही क्या है सेत गंगा है। और यहीं पे क्या है राम जानकी मंदिर भी है। और यहीं से हमारा अमृत जो जल है वो निकलती रहती है, वो कुंड है एक, वहाँ से क्या है हमारा अमृत जल है वो कंटिन्यू निकलती रहती है, ठीक है।
तो फ्रेंड्स ये हो जाता है हमारा कंप्लीट Mungeli jila। तो ये कंप्लीट हो गया हमारा Mungeli jila। तो फ्रेंड्स अगर आप लोग को ये वीडियो जो है पसंद आई होगी तो आप लोग लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए और जो है कमेंट भी करिए। ओके गाइड्स, तो ये हो जाता है हमारा कंप्लीट आज का वीडियो जो है यहीं तक का है। तो अगले वीडियो में हम देखेंगे अगले ज़िले को। Thank you guys.